आपल आइफोन ने भी भारत के अंदर एक आउटलोट खोल दिया एक मुंबई में खोल दिया एक दिल्ली में खुल जायागा साकेत में और मुंबई वाले की ओपनिंग करने आए थे एपल के CEO टीम को तो पाकिस्तानियों के जलने के लिए सिर्फ इतना ही काफी है यह मुद् करना तो बहुत दूर की बाद जो असेंबल करती थी वह फैक्टरिया भी बंद हो गई यह वो भी ताले लगा के चले गए डॉलर बहरान मुबाइल मैनुफैक्चरिंग फैक्टरियां बंद हजारों लोग बेरोजगार हो गए एलसी ना खुलने की वज़ा से 400 इंजीनियर समय तीन हजार मुलाजमीन बेरोजगार हो गए मुलक में जारी माली वर डॉलर बहरान के बाइस मकामी सता पर मुबाइल की मैनुफैक्चरिंग के लिए लगने वाली यूनिट भी बंद होना शुरू हो गई जिससे हजारों मुलाजमतें बेरोजगार होने का इनकिशाफ हुआ अब तीन बड़ी मल्टी नेशनल कमपनियों ने अपने सेल फून एसेंबलिंग यूनिट को बंद कर दिया है यही तो क्यामत है एक और कमाल की बाद पिछले साथ आठ बने से पाकिस्तान में कोई नया फोन लोंची नहीं हुआ क्योंकि जित्ती भी मेनिफेक्शिंग कंपनिया थी सब पाकिस्तान छोड़के बाग चुकि यह इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है और इसे में एपल इंडिया आ जाए तो भाई पाकिस्तानियों तो गरम तोवे पर रखे पोप्कून की तरह उच्छने लगे बिल बिनाने लगे कलेजा फट गया और पूरे पाकिस्तान में आकार मच गया कि भारत में एपल इस्टोर आ गया और नहीं तो क्या इन भूके कि इंडिया में आ जाने से यह तड़ रहे हैं मगर बदकिस्मत ही देखिए और इन गदों को यह भी नहीं बता कि बारत के अंदर तो एपल फून की मैनिफेक्चिंग भी होती है तो हमें ना पाकिस्तानियों ग्यान दरूस्त करने के लिए और इनके जले पे नमच रखने क पाकिस्तान के अंदर हम बड़ी कोशिश करते रहे हैं कि जनाब बड़े-बड़े स्पोर्ट्समेन आएं बड़े लोग आएं ताके पाकिस्तान का इमिज बेतर हो लेकिन एक एपल के सीओ टिम कुक जो हैं वो इंडिया हैं और पूरी दुनिया ने इसको हाइलाइट की है आज मैं एक यंग लड़के से मिल रहा था वो कह रहा था कि जो मुझे सीओ की तकलीफ हो यह है कि हमारी उमीदे टूट गी है तो क्रॉस दबॉर्टर क्या हो रहा है कि दुनिया की सबसे बड़ी टेक कमपनी आपको बदा ही है आपल उसके टिम कुक जो है वो माधुरी के स आप खाना खा रहे हैं होता नजर आ रहा है पाकि ее to छो पकिस्तान की आवां भी च्छाति कॉच रही है कि एपल कैसे इंडिया में आ गया दुनिया के कंट्री अगर इंडिया की बात करें जैसे मैंने बोला है वहां पे अभी रिसेंटी आज कल की हबर है कि वहां पे एपल स्टोर ओप उन्हें देखें कहने का मकसद है कि मरान खान की एकुमत आई ठीक है उसमें ओपो कंपनी भी याि-उन्हों ने थाया भी है इन्हों ने अपनी इंसांग भी आए जैसे ही इम्रान खान की एंखिया उम्रान खाने के पहले ह French जाक है तीक है अब एक चीज कमपनी हं में पहले 35,000 रुपी की ती बो इम्रान का की एक वग्त बात सभाया उन्हों ने जाके थीक है अब एक चीज कंपनी हमें पहले 35,000 पेगी दे रही की वो 60,000 पेगी कैसे देगी ठीक है टेक्सिज इतने लगा दी उन्होंने उन्होंने अपनी फैक्टरी बंद की अपने जिदर पहले उनके गुदाम थे जो भी फैक्टरी थी उधर चले के अब आपके पता हैं अगर आई कि देखो इंडिया का कहा रहे है कि यार इंडिया यहारे से नीचे है अज आज आगे आप उदर देखें तो भी उन्होंने कितनी तरक्की की है आज पाकिस्तान में एक चीज 20,000 पे की है उदर जा के देखें आपको वही चीज 10,000 पे में मिलेगी आपने ज्यादा बताया ह कि दोस्ट 6,000 में पाल दे रहूं आपको क्यूं कि वो तरक्की का रहा है यही लोग है यह लोग अमाम का ना सोच रहे हैं ना कुछ का रहे हैं कि अल्ला के नभी का भी हुकम था कि यहुदों नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते और मुसल्मानों के खलाब मेसा से शाज़ी और उन मुसल्मानों में भी सबसे आगे है पाकिस्तानी मुसल्मान कि पूरी दुनिया हमको आगे बढ़ने नहीं दे रही हैं उन्होंने करने करना जवाल गाय बेस बकरी भी तुमको देखके उल्टे पेर दोड़ने लग जाती है तो भाई तुम्हारी कौन सी तरकी से दुनिया जलती है और कौन सी वो दुनिया जो तुमको आगे बढ़ता हुआ देखना नहीं चाहती थोड़ा इन्हें समझाने की कोशिश करता हूँ अगर यहूद नसारा जी ने हम कहते हैं दुश्मन हैं कभी सक्के नहीं हो सकते यहां पे सारे आप इस ट्रेम कैमरा मैं अगर गुमाएं हर प्रोड़क्ट हर चीज यहां पर उन्हीं की हैं हम एक रखर खनीते भी हैं फिर उनके खिलाफ भी बात करते हैं अब दूसे नमर पर यहां से कंपनी उन्हें तो चाहिए फिर यहां लेके हैं साओ़िया हमारी मदद को क्या तियार नहीं अभी भी नहीं तियार है वो तो है भी मुस्लिम एप उसके बारे में क्या करें दूं को एक नाम की है आपको भी पता वहांपे क्या हो रहा हैं वहांपे नेवन शेयर बन रहना है वहां पिजह काने कलब सहरा कुछ सिर्ब अब के दोर में भी तो यही था ना लेकिन ओरतों को घर से निकलने की अजासत मजबूरी की हालत में थी अब वहां पे क्या है कि जिसने सिम बेचनी ना और अच्छा मुसल्मान है वो कौन से इस सब्सक्राइब के जो पूरी दुनिया में एक होके मुसल्मान है ना वो तुर्की व तुर्क का बोला कि वो सबसे ज्यादा मुसलिम है यह अच्छे मुसलिम है आपको पता है यूरप को कितना फालोव कर रहे हैं और वो अपने आपको सैक्टर इस्लामी कंट्री तो हैं लेकिन वहीं तो बात कर रहा हुँ ना कि जो उनके कुछ जो लोग ना कुछ लोग क्यों यह आपको फाशी भी वहाँ पे हैं लेकिन उसके बाद आपको पता फाशी भी वहाँ पे भी हैं तर्की में तर्की में हैं कियो मुसलिम हो और हो रहा है और हो रहा है काफी हता कमारा हो चुका है तो मेरे भाई तुमको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोकता तुम्हारी जो हरकत है ना वो ही तुम्हें आगे बढ़ने से रोकती है दूसरो पे इल्जा मट डाला करो विक्टम कार्ड मत कहला करो तो आईफोन इंडिया के अंदर आई गया है आईफोन 15 आपका भाई भी ले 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 तो वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर कर दो ये बात है और लाइक टार्गेट रखते हैं 12,000 का करवा दीजे बहिए आप लोग अपना गया लगे आपके लिए पाकिसान से लिटेड वीडियो लाता रहता जै हिंज बने मातराम जै शेर रहाम जै शेर रहाम जै शेर रहाम